तो हेलो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T one X mobile phone में app lock कैसे कर सकते हो। तो app lock करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने टी वन मोबाइल में सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है। दोस्तों जैसे आप सेटिंग्स में चले जाओगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे स्वाइप करना है और यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर सिक्योरिटी का। तो यहाँ पर जैसे आप सिक्योरिटी पर क्लिक कर देते हो तो अभी दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो को ध्यान से देखना है, क्योंकि जो स्टेप हैं बहुत लंबे हैं, इनको करने के लिए आपको ध्यान से इनको देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रप्शन का। तो यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों जब आप पहली बार यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर आपको एक न्यू पासवर्ड बनाना पड़ेगा। तो वो पासवर्ड मैं यहाँ से बना देता हूँ। तो यहाँ पर मैं three five six four three five ये वाला पासवर्ड बना देता हूँ और वेरीफाई करने के लिए फिर से आपको वही वाला पासवर्ड यहाँ पर डालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पर कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर बना देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन लिख देता हूँ, जैसे मैं अपना नेम लिख देता हूँ अमन, ठीक है। इतना लिखने के बाद नीचे फिर से मैं अमन लिख देता हूँ अपना नेम ही, ताकि कभी मैं भूल जाऊँ पासवर्ड तो इससे मैं रिकवर कर पाऊँगा। तो इतना करने के बाद दोस्तों डन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल रहा है ऐप इनक्रप्शन का, तो सिंपली से आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जिस भी आपको ऐप को लॉक करना है तो सिंपली से आप उसको ऑन कर दोगे। तो यहाँ पर मैं अमेज़न को लॉक कर रहा हूँ, तो सिंपली से मैंने अमेज़न को ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद दोस्तों अगर मैं यहाँ पे बैक जाता हूँ और यहाँ पर अगर मैं अमेज़न को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर मुझसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने ऐप को लॉक कर सकते हो बिना किसी झंझट के। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको इसको डिलीट करना है तो यहाँ पर फिर से आप यहीं वहीं पर जाइए और यहाँ पर अपना पासवर्ड डालिए। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टर्न ऑन वगैरह कर देना है अगर आपने फिंगरप्रिंट लगाना है तो। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसको ऐप इंक्रिप्शन में जाता हूँ और इसको ऑफ कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों मेरा जो पासवर्ड है वो हट चुका है मेरे अमेज़न से। तो इस तरह से आप ऐप किसी को भी लॉक कर सकते हो। तो thanks for watching this video guys.